नमस्कार दोस्तों, मैं Mukesh Halwai और आपका स्वागत है Mukesh yadav cooking में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे मोदक, और ये हमने पाँच लीटर फुल फैट भैंस का दूध लिया है। आप चाहें तो गाय का भी ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन उसमें हमारा खोआ कम निकलता है। और हमने गैस को ऑन कर दिया है और आप इसे चलाते रहें ताकि नीचे दूध जले ना। गर्म होने तक आपको चलाना है, यानी कि उबाल आने तक। और यदि आपको घर पे बनाना है तो आप एक लीटर दूध का भी बना सकते हैं। उसमें आपको अस्सी ग्राम शुगर यानी कि चीनी डालना है। फिर भी हमने आपको कम क्वांटिटी में बताया है। ये देखिए अच्छे से हमारा दूध में उबाल आ चुका है। तो इसमें हम अब चार सौ ग्राम शुगर यानी कि चीनी डालेंगे, जिसे शक्कर भी कहते हैं। ये हमने चार सौ ग्राम शुगर ऐड कर दिया है इसमें। आप इसे अच्छे से चलाते रहें। और यहाँ पे हम आपको वीडियो को स्किप करके बताएं क्योंकि बहुत समय लगता है। अब पंद्रह मिनट की वीडियो तो आप नहीं देखेंगे, इसलिए हमने यहाँ पे फटाफट, ये देखिए काफ़ी दूध गाढ़ा हो गया। अब यहाँ से आपको थोड़ा सा गैस भी स्लो कर लेना है, क्योंकि अगर आप गैस को फास्ट रखेंगे तो आप जल्दी जल्दी इसे चला नहीं पाएंगे, तो दूध हमारा जल जाएगा नीचे। तो जैसे जैसे दूध गाढ़ा होते जाए वैसे गैस को स्लो करते जाएं। और हमने बहुत सारी फैंसी मिठाइयों के वीडियो डाले हैं, जैसे मावा की फैंसी मिठाई, काजू की फैंसी मिठाई, ड्राई फ्रूट की फैंसी मिठाई, मावा की बर्फ़ी, मावा रोल, बहुत सारी फैंसी मिठाई अपलोड किए हैं। अगर आपको सभी देखना है तो हम नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दे देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। और हमने दो सौ से ज़्यादा मिठाई डाली हैं, लड्डुओं की रेसिपी। ये देखिए अब हमारा मावा है ना, ये तैयार होने को आया है। और देखिए थोड़ा सा हमें लूज ही रखना है। गैस को हमने ऑफ़ कर दिया है क्योंकि हम मोदक बना रहे हैं, इसमें हम गरी का बुरादा डालेंगे, तो उससे थोड़ा सा आपको लूज ही रखना है। अगर आप कड़क कर देंगे, ये हमने हल्का सा येलो कलर लगाया है, तो गरी का बुरादा डालने से यानी कि कोकोनट पाउडर डालने से हमारा माल और कड़क हो जाएगा, क्योंकि ये ड्राई रहता है ना, तो ये पूरा एक सोख लेगा, तो फिर बाद में आपका मोदक कड़क हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं करना है, हल्का सा अगर आपको कोकोनट पाउडर तो डालना ही है तो हल्का सा लूज लें इसे।
लेकिन ज़्यादा भी लूज न ले लें जो कि आपका माल कड़क ही न हो। ये देखिए हमारा ये तैयार हो गया है मोदक का मिश्रण। इसे ठंडा करने रख देंगे। इसके बाद हमें इसमें अभी गरी का बुरादा भी डालना है, यानी कि कोकोनट पाउडर भी डालना है। इसे तीन से चार घंटे के लिए हम ठंडा करने रख देंगे। और ये देखिए चार घंटे के बाद हमारा मोदक का मटेरियल तैयार है। इसमें हमने 200 ग्राम गरी का बुरादा डाला है, यानी कि कोकोनट पाउडर। ये देखिए पहले से ही हमारा माल अच्छा है। और हल्की सी हम इसमें इलायची पाउडर लगाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मिश्रण हमारा मिक्स होके तैयार हो गया है। ये सांचा आपको मार्केट में कहीं पे भी मिल जाएगा। चार मोदक का है, आप चाहें तो एक मोदक का भी ले सकते हैं, दो का भी, तीन का भी। और देखिए वो हमारे पास एक मोदक का भी सांचा है। और इसे बहुत अच्छे से दबाएं, जितना अच्छे से आप दबाएंगे उतना ही हमारा मोदक फिनिशिंग वाला बनेगा। ये देखिए बहुत ही फिनिशिंग है हमारे मोदक में। और ये सांचा तो आपको मार्केट में कहीं पे भी मिल जाएगा। और ये गणेश जी का बहुत ही फेवरेट है, यानी कि बहुत ही उनको पसंद है मोदक, चाहे वो मावे का हो या बेसन को। वैसे बेसन का काफ़ी पसंद है। तो अगला वीडियो में बेसन का मोदक का लेके आऊँगा।
और मैंने बहुत सारे वीडियो अपलोड कर दिए हैं मिठाई के और मावा की मिठाई के, ड्राई फ्रूट की मिठाई के, बहुत सारे वीडियो अपलोड कर चुका हूँ मैं 200 से ज़्यादा। अगर आपको हमारे सभी वीडियो देखने हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। उससे क्या होता है कि हम हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेंगी। और प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में बेसन की मोदक के साथ।